जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, आपका आर्मी का जो रिटन एग्जाम बहुत दिनों से दोस्तों पोस्टपोन हो रहा था, उसकी डेट जो है वो कंफर्म हो गई है और 27 मार्च 2022 के लिए आपका आर्मी का जो रिटन एग्जाम है उसको कराया जाएगा। तो दोस्तों आज से आपको हमारे चैनल पर डेली एक वीडियो मिलेगी जिसमें हम आर्मी से रिलेटेड जो आर्मी के प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स में क्वेश्चंस आ चुके हैं, रिपीट हो चुके हैं, वो क्वेश्चन हम आपको कराएंगे। चलिए दोस्तों ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, बादल डैश होने के कारण वायुमंडल में तैरता है। Clouds floats in the atmosphere because of having. तो दोस्तों बादल जो है वो कम घनत्व यानी कि लो डेंसिटी होने के कारण वायुमंडल में तैरते हैं। तो ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टू। दो नंबर क्वेश्चन है हमारा, दूध खट्टा होने पर कौन सा अम्ल उत्पन्न होता है? Which acid is produced when milk gets sour. ठीक है, तो दूध जो खट्टा हो जाता है तो कौन सा अम्ल उत्पन्न होता है? तो दूध के खट्टा होने पर दोस्तों लैक्टिक एसिड, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। लैक्टिक एसिड जो है वो यानी कि लैक्टिक अम्ल उत्पन्न होता है। तो ऑप्शन सी सही आंसर है एकदम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। तीन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, साक्षी मलिक किस खेल से संबंधित हैं? Sakshi Malik is related to which sport. तो साक्षी मलिक जो है दोस्तों वो कुश्ती से संबंधित है, यानी कि रेसलिंग से। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number four. Most important question है दोस्तों ये सभी, और आपके आने वाले 27 मार्च को जो आपका आर्मी का एग्जाम है उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, सोडियम धातु को किसके अंतर्गत रखा जाता है? Sodium metal is kept under. ठीक है, तो सोडियम जो धातु होती है दोस्तों उसको मिट्टी का तेल यानी कि केरोसिन के अंदर जो है वो डुबो के रखा जाता है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number five. Question number five है हमारा, बिजली के बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? The filament of an electric bulb is made of. तो बिजली के बल्ब का दोस्तों जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना हुआ होता है। तो ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number six. Question number six है दोस्तों, गुब्बारों में कौन सी गैस भरी जाती है? Balloons are filled with which gas. तो गुब्बारों में भरी जाती है दोस्तों हीलियम गैस, यानी कि ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है।
दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर आप विजिट करके देखें तो आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी जिसमें हमने आर्मी के ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर कराए हैं और एक 500 क्वेश्चन की प्लेलिस्ट मिलेगी जिसमें आर्मी के पिछले पाँच साल के आने वाले जो क्वेश्चन हैं पिछले पाँच सालों में आर्मी के एक रिटन एग्जाम में आ चुके हैं। चाहे आप किसी भी ट्रेड की तैयारी कर रहे हो, आप सभी के लिए वो 500 क्वेश्चन वाली सीरीज बहुत महत्वपूर्ण है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप जाकर जरूर देखें, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों, लोकटक झील स्थित है, Loktak lake is situated in. तो लोकटक झील जो है दोस्तों वो मणिपुर में स्थित है। तो ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों question number eight, headquarter of ISRO, ISRO का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों इसरो की जो फुल फॉर्म है दोस्तों वो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और इसका मुख्यालय है दोस्तों बेंगलोर में। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी बेंगलोर। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन। लेकिन उससे पहले आपने अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करें, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि मैं खुद आर्मी में हूं और आपके लिए बेस्ट क्वेश्चंस लेकर आता हूं जो कि आपके रिटन एग्जाम में ही जरूर आए, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, which planet is called the twin sister of earth? कौन सा ग्रह पृथ्वी की जुड़वा बहन कहलाता है? तो दोस्तों पृथ्वी की जुड़वा बहन कहलाता है शुक्र ग्रह यानी कि वीनस। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा question number ten. Question number ten है, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? Where is the headquarters of Interpol? तो दोस्तों इंटरपोल का जो मुख्यालय है वो स्थित है दोस्तों लियो फ्रांस में। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज से हम कोशिश करेंगे कि आपके लिए डेली रात को साढ़े आठ बजे एक वीडियो प्रोवाइड कराएं और उस वीडियो में दोस्तों हम ये भी कोशिश करेंगे कि आपको आर्मी के ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर भी डिस्कस कराएं, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह है हमारा, Kaziranga national park is located in which state of India? Kaziranga राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो भारत के असम राज्य में स्थित है और ये एक सींग वाले गेंडा के लिए प्रसिद्ध है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों question number twelve, Statue of Liberty is situated in. Statue of Liberty स्थित है। तो दोस्तों स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी कहाँ पर स्थित है जल्दी से कमेंट करके बताइए अगर आपको पता है। तो स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी है दोस्तों न्यूयॉर्क अमेरिका में, ठीक है। तो ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह नंबर क्वेश्चन है हमारा, भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन है? भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन है? तो दोस्तों किरण बेदी जो है वो भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी थी, ठीक है। तो ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ चलते हैं दोस्तों। हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो दोस्तों हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था पंद्रह सौ छिहत्तर में, ठीक है। अट्ठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर के लिए हल्दी हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। तो यहाँ पर ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। तो आज की वीडियो का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, चंडीगढ़ की चंडीगढ़ किस राज्य की राजधानी है? Chandigarh is the capital of which state? तो दोस्तों चंडीगढ़ जो है वो किस राज्य की राजधानी है आपके लिए बताना है, ठीक है। तो ऑप्शन है आपके पंजाब, हिमाचल, हरियाणा और ऑप्शन डी है आपका ए और सी दोनों। तो दोस्तों चंडीगढ़ जो है वो पंजाब और हरियाणा दोनों की राजधानी है, तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका करेक्ट होगा, ए एंड सी दोनों, ठीक है। तो ये थे दोस्तों आज की वीडियो के 15 क्वेश्चन। ये जो वीडियो है दोस्तों इसकी पीडीएफ फाइल जो आपने देखी इसको मैं बिल्कुल फ्री में आपको अपलोड करूंगा अपने Telegram Group में, जो कि जिस Telegram Group का इस लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, ठीक है। तो लिंक पे जाके आप सर्च कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट टेलीग्राम पर जाकर Shiva online classes सर्च करेंगे तो आपके लिए हमारा ग्रुप मिल जाएगा जिसमें तीन हज़ार प्लस मेंबर हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।